दोस्तों, जी हाँ, आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि जल्द ही Qubool Hai Season 3 फिर से आप लोगों के बीच में कमबैक कर रहा है। दोस्तों, जैसे कि आपने पहले ही देख लिया था कि Qubool Hai 2.0 में Karan Singh Grover और Surbhi Jyoti नजर आए थे, लेकिन सीज़न 3 में और भी बड़ा बदलाव देखने को आपको बहुत जल्द मिलेगा। क्योंकि Surbhi Jyoti की बात की जाए तो Surbhi Jyoti जो कि टेलीविज़न की काफ़ी बड़ी और काफ़ी सुंदर और काफ़ी खूबसूरत एक्टर्स मानी जाती हैं। वहीं पे Karan Singh Grover की बात की जाए, जिन्होंने Asad Ahmed Khan का रोल निभाया था Qubool Hai सीज़न 1 में और Qubool Hai 2.0 यानी सीज़न 2 में, लेकिन एक बार फिर से वही स्टार कास्ट आपको फिर से नज़र आएंगे। Karan Singh Grover की बात की जाए तो Karan Singh Grover जो कि अपनी अलग-अलग भूमिकाओं को लेकर हमेशा जाने जाते हैं। Karan Singh Grover ने जिस तरीक़ा से Qubool Hai सीज़न 1 किया था उसमें सुपरहिट रोल देखने को मिला था और वाकई में लोगों ने काफ़ी पसंद भी किया था Karan Singh Grover को। अब एक बार फिर से मेकर्स ने ये डिसाइड किया है कि जल्द ही हम और आप लोगों के बीच में Qubool Hai का तीसरा पार्ट जल्दी ही लॉन्च होने जा रहा है, जिसमें कि Surbhi Jyoti की मुख्य और एक अहम भूमिका देखने को मिलेगी, जिसमें आप देख पाएंगे कि Karan Singh Grover कैसे अपने उसी अवतार में यानी Karan Singh Grover का मुख्य अवतार में देखने को मिलेगा Asad Ahmed Khan के रूप में। वहीं मिस जोया फारूकी का किरदार निभाती नजर आएंगी Surbhi Jyoti. Surbhi Jyoti जो कि जल्द ही Qubool Hai Season 3 के लिए काफ़ी टाइम से एक्साइटेड हैं और जल्द ही वो सीज़न 3 में नज़र आएंगी। हालांकि ये भी सुनने में आ रहा है कि इस बार जो कि टेलीविज़न पर ही टेलीकास्ट होने जा रहा है, क्योंकि टेलीविज़न पर जैसे ही ये सीरियल स्टार्ट होगा तुरंत ही हम आप लोगों तक अपडेट करा देंगे। क्योंकि टेलीविज़न की बात की जाए तो टेलीविज़न में हमेशा से ही इस सीरियल को काफ़ी प्यार मिला था और जल्द ही एक बार फिर से Karan Singh Grover और Surbhi Jyoti अपनी एक अहम और एक मुख्य भूमिका में नज़र आएंगे। सुनने में तो ये भी आया है कि इस बार तकरीबन तकरीबन 300 एपिसोड होने जाएंगे, क्योंकि ती-, 300 एपिसोड का मतलब है कि इस बार Karan Singh Grover और Surbhi Jyoti लंबे समय के लिए इस सीरियल को करने वाले हैं। दोस्तों, आप लोगों को बताना चाहता हूं, Karan Singh Grover एक ऐसे Actor हैं कि जिन्होंने अपना फिल्मी दुनिया में भी अच्छा खासा नाम कमाया है और वाकई में फिल्मी दुनिया में जिस तरीक़ा से Karan Singh Grover ने अच्छा नाम कमाया है, ऐसे ही उन्होंने स्टार्टिंग सीरियल से की थी, क्योंकि सीरियल से उन्होंने जो नाम कमाया है Qubool Hai सीज़न 1 में। सीज़न 1 में Karan Singh Grover और Surbhi Jyoti की अच्छी खासी बॉन्डिंग देखने को मिली थी। साथ ही दोस्तों, आपको बताना चाहता हूं कि Karan Singh Grover जल्द ही अपने नए एक नए अंदाज में नज़र आएंगे, क्योंकि Karan Singh Grover का मानना ये है कि जल्द ही हमारा एक नया प्रोडक्ट और भी लॉन्च होने जा रहा है। वो नया प्रोडक्ट क्या है मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि उन्होंने बोला है कि सीज़न 3 जो अब जो दिखाई देगा, सीज़न 3 में जो कि आप लोगों के बीच में दिखाई देगा कि कैसे खट्टी मीठी नोकझोंक देखने को मिलेगी दोनों ही स्टार कास्ट की, यानी मिस जोया फारूकी और मिस्टर असद अहमद खान। दोनों की बॉन्डिंग वाकई में लोगों के लिए काफ़ी काफ़ी अच्छी होगी, जो कि लोग अभी से ही इस चीज़ के लिए काफ़ी टाइम से एक्साइटेड भी हैं। आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि जल्द ही हम और आप लोगों के बीच में पुरानी स्टार कास्ट ही नज़र आने वाली है। दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट करके ज़रूर बताइए। Thank you.